नमस्कार साथियों, आज का विषय है जाति और उसकी उत्पत्ति कैसे हुई। आज हम जानेंगे जाति की उत्पत्ति कैसे हुई। मैं सबसे पहले यह बता दूँ कि दुनिया में किसी भी समाज, व्यवस्था और धर्म का निर्माण किसी भी ईश्वर, अल्लाह या गॉड ने नहीं किया है। इससे साफ जाहिर होता है कि जाति को भी ईश्वर ने नहीं बनाया है। दुनिया की सभी व्यवस्थाओं को मनुष्य ने बनाया है, यानी जाति की व्यवस्था को भी मनुष्य ने ही बनाया है। भारत में जाति की उत्पत्ति आर्यों के आगमन के बाद हुई। प्रत्येक कार्य और व्यवस्था के पीछे एक कारण और संबंध होता है। ऐसा ही संबंध जाति और उसकी व्यवस्था के पीछे है। जाति व्यवस्था को आर्यों ने बनाया। यहाँ एक सवाल यह उठता है कि आर्यों ने जाति व्यवस्था बनाई क्यों और आर्य है कौन? यह सभी जानते हैं कि आर्य मध्य एशिया से भारत में आए। आर्यों का मुख्य काम युद्ध और लूटपाट करना था। आर्य बहुत ही हिंसक प्रवृत्ति के थे और युद्ध करने में बहुत माहिर थे। युद्ध का सारा साजो सामान हमेशा साथ रखते थे। अपने लूटपाट के क्रम में ही आर्य भारत आए। उस समय भारत सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक रूप से बहुत समृद्ध था। इस समृद्धि का कारण भारतीय मूल निवासियों की मेहनत थी। भारतीय मूल निवासी बहुत मेहनती थे। अपनी मेहनत और उत्पादन क्षमता के बल पर ही उन्होंने सिंधु घाटी सभ्यता जैसे महान सभ्यता विकसित की थी। कृषि कार्य के साथ साथ अन्य व्यावसायिक काम भी भारत के मूल निवासी करते थे। मूल निवासी बेहद शांतिप्रिय, अहिंसक और स्वाभिमानी जीवन यापन करते थे। ये लोग काफ़ी बहादुर और विलक्षण शारीरिक शक्ति वाले थे। बुद्धि में भी ये काफ़ी विलक्षण थे। अपनी इस सारी खासियत के बावजूद ये अहिंसक थे और हथियारों आदि से दूर रहते थे। आर्यों ने भारत आगमन के साथ ही यहाँ के निवासियों को लूटा और इसके साथ मारकाट की। आर्यों ने उनके घर द्वार, व्यापारिक प्रतिष्ठान, गांव, शहर सब जला दिए। यहाँ तक कि निवासियों के धार्मिक सांस्कृतिक प्रतीकों को तोड़कर उसके स्थान पर अपने धार्मिक सांस्कृतिक प्रतीक स्थापित कर दिए। मूल निवासियों के उत्पादन के सभी साधनों पर अपना कब्जा जमा लिया। काम तो मूल निवासी ही करते थे, लेकिन जो उत्पादन होता था उस पर अधिकार आर्यों का होता था। धीरे धीरे आर्यों का कब्जा यहाँ के समाज पर बढ़ता गया और वो मूल निवासियों को अपनी अधीनता स्वीकार करने के लिए बाध्य करने की कोशिश करने लगे। बावजूद इसके मूल निवासियों ने गुलामी स्वीकार नहीं की। बिना हथियारों जब तक लड़ सकते थे तब तक आर्यों से बहादुरी से लड़े, लेकिन अंततः आर्यों के हथियारों के सामने मूल निवासियों को उनसे हारना पड़ा। आर्यों ने बलपूर्वक बड़ी क्रूरता और निर्ममता से मूल निवासियों को दमन किया। दुनिया के इतिहास में जब भी कहीं कोई युद्ध या लूटपाट होती है तो उसका सबसे पहला और आसान निशाना स्त्रियां होती हैं। इस युद्ध में भी ऐसा ही हुआ। आर्यों के दमन का सबसे ज़्यादा खामियाजा मूल निवासियों स्त्रियों को भुगतना पड़ा।
आर्यों के क्रूर दमन से परास्त होने के बाद कुछ मूल निवासी जंगलों में भाग गए। उन्होंने अपनी सभ्यता और संस्कृति को गुफाओं और कंदराओं में बचाए रखा। इसी को आज आदिवासी कहा जाता है। यह गलत रूप से प्रचारित किया जाता है कि आदिवासी हमेशा से जंगलों में रहते थे। असल में ऐसा नहीं है। आदिवासी हमेशा से जंगलों में नहीं रहते थे, बल्कि उन्हें अपनी सुविकसित संस्कृति से बहुत प्यार था, जिसे उन्होंने आर्यों से बचाने के लिए जंगलों में शरण ली थी। बाद में आर्यों ने झूठा प्रचार करके उन्हें हमेशा से जंगल में रहने वाला प्रचारित कर दिया और उनकी बस्तियों और संपत्ति पर कब्जा कर लिया था। जो मूल निवासी भागकर जंगल नहीं गए, उनसे घृणित से घृणित अमानवीय कार्य करवाए गए। मरे हुए जानवरों को रस्सी में बांधकर और उन्हें खींचकर बस्ती से बाहर ले जाना, फिर उनकी खाल निकालना, आर्यों के घरों का मलमूत्र साफ करना तथा उसे हाथ में टोकरी से भरकर सिर में रखकर बाहर फेंकना आदि काम मूल निवासियों से आर्य करवाते थे। मूल निवासी इन घृणित कामों से काफ़ी परेशान थे। उसके खिलाफ मूल निवासी संगठित होकर विद्रोह करने लगे। हालाँकि आर्यों के लूटपाट एवं मारकाट से सभी बिखर गए थे, फिर भी समय समय पर संगठित होकर वे अपनी जीवटता और बहादुरी से आर्यों को चुनौती देते रहते थे। इसके परिणाम स्वरूप आर्यों और अनार्यों के कई भयंकर युद्ध हुए। मूल निवासियों के इस तरह के बार बार संगठित होकर विद्रोह से आर्य परेशान हो गए। पश्चात आर्य इससे निपटने के लिए दूसरे उपाय ढूँढने लगे। उत्पादन स्रोतों और साधनों पर हमेशा अपना कब्जा बनाए रखने को लेकर वे षड्यंत्र करने लगे। इसके लिए आर्यों ने रणनीति के तहत मनगढ़ंत धर्म, वेद शास्त्र और पुराणों की रचना की। इन शास्त्रों में आर्यों ने यहाँ के मूल निवासियों को अछूत, राक्षस, अमंगल और उनके दर्शन तक को अशुभ बता दिया। धर्मशास्त्रों में आर्यों का सबसे पहला वेद ऋग्वेद है, जिसके पुरुष सूक्त में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख है। इसमें समाज व्यवस्था को चार वर्णों, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में बांटा गया। पुरुष सूक्त में वर्णों की उत्पत्ति ब्रह्मा नाम के मिथक के शरीर से हुई बताई गई। इसमें कहा गया कि ब्राह्मण के मुख से ब्राह्मणों की, भुजाओं से क्षत्रियों की, पेट से वैश्यों की तथा पैर से शूद्रों की उत्पत्ति हुई है। इस व्यवस्था में सबके काम बांटे गए। आर्यों ने बड़ी होशियारी से अपने लिए वे काम निर्धारित किए जिनसे वो समाज में प्रत्येक स्तर पर सबसे ऊंचाई पर बने रहें और उन्हें कोई काम न करना पड़े। आर्यों ने इस व्यवस्था के पक्ष में यह तर्क दिया कि चूँकि ब्राह्मण का जन्म ब्रह्मा के मुख से हुआ है, इसलिए ब्राह्मण का काम ज्ञान हासिल करना और उपदेश देना है। उपदेश से उनका मतलब सबको सिर्फ आदेश देने से था। क्षत्रियों का काम रक्षा करना, वैश्य का काम व्यवसाय करना तथा शूद्रों का काम इन सब की सेवा करना था, क्योंकि इनकी उत्पत्ति ब्रह्मा के पैरों से हुई है। इस प्रकार आर्यों ने शूद्रों को पीढ़ी दर पीढ़ी सिर्फ नौकर बनाए रखने के लिए वर्ण व्यवस्था बना लिया।
इस प्रकार आर्यों ने अपने आप को सत्ता और शीर्ष पर बनाए रखने के लिए अपने हक में एक ऊर्ध्वाधर समाज व्यवस्था का निर्माण किया। समाज संचालन और उसमें अपना वर्चस्व बनाए रखने के लिए समाज के प्रत्येक महत्वपूर्ण संस्थान और शिक्षा और व्यवस्था पर अपने अधिकार को कानूनी जामा पहनाकर अपना अधिकार कर लिया। वर्ण व्यवस्था को स्थायी और सर्वमान्य बनाने के लिए आर्यों ने झूठा प्रचार किया कि वे वेदों की रचना ईश्वर ने की है और यह वर्ण व्यवस्था में ईश्वर ने बनाई है, इसलिए सबको बदला नहीं जा सकता है। जो इसे बदलने की कोशिश करेगा भगवान उसको दंड देंगे तथा वह मरने के बाद नरक में जाएगा। आर्यों ने प्रचार किया कि जो इस ईश्वरीकृत व्यवस्था को मानेगा वह स्वर्ग में जाएगा। इस प्रकार मूल निवासियों को ईश्वर, स्वर्ग और नरक का लोभ एवं भय दिखाकर अमानवीय एवं भेदभावपूर्ण वर्ण व्यवस्था को मानने के लिए बाध्य किया गया। मूल निवासी अनार्यों ने इस अन्यायपूर्ण सामाजिक विधान को मानने से इनकार कर दिया। तत्पश्चात वर्ण व्यवस्था मृत प्राय हो गई और आर्यों की शक्ति और प्रभाव कमजोर होने लगे। अपनी कमजोर स्थिति को देखकर मनु नाम के आर्य ने मनुस्मृति नामक एक और सामाजिक विधान की रचना की। इस विधान में वर्ण व्यवस्था की श्रेणीबद्धता को बनाए रखते हुए एक कदम और आगे बढ़कर वर्ण में जाति और गोत्र की व्यवस्था बनाई। यानी मनु ने एक वर्ण के अंदर अनेक जातियां बनाई और गोत्र के आधार पर उनमें उसे उच्च में से निम्न का पदानुक्रम निर्धारित किया गया, जिसमें जातियों के भीतर उच्च और नीच की भावना का जन्म हुआ। मनु ने यह बताया कि चार वर्ण में से किसी भी वर्ण की कोई भी जाति अपने से नीचे वर्ण की जाति में कोई रक्त संबंध यानी शादी वह नहीं करेंगे, अन्यथा वह अपवित्र हो जाएगा और अशुद्ध हो जाएगा। सिर्फ समान वर्ण वाले ही आपस में रोटी बेटी का रिश्ता कर सकते हैं। लेकिन मनु ने यहाँ भी चालाकी दिखलाई। उसने इस नियम को ब्राह्मणों के लिए लागू नहीं किया। ब्राह्मणों को इसकी छूट दी गई कि एक निम्न गोत्र का ब्राह्मण उच्च गोत्र के ब्राह्मण के यहाँ रोटी बेटी का रिश्ता कर सकता था। इस तरह ब्राह्मणों को आपस में सामूहिक एकता बनी रहे। यही नियम क्षत्रिय वर्ण में भी लागू रखा गया। उसने क्षत्रिय भी एकजुट रहे। वैसे में यह नियम लागू नहीं हुआ, जिसका परिणाम यह हुआ कि ये आपस में एकजुट नहीं हो सके और ऊंच नीच की भावना के कारण बिखरते रहे। ऋग्वैदिक वर्ण व्यवस्था में जिसमें सभी मूल निवासियों को रखा गया था, इसलिए उनमें सामुदायिक भावना थी। वे अक्सर संगठित होकर आर्यों की वर्ण व्यवस्था और अमानवीय शोषण का विरोध करते रहते थे। मनु ने मूल निवासियों की संगठन शक्ति को कमजोर करने के लिए नई चाल चली। उसने मनु स्मृति नामक वर्ण व्यवस्था के नए विधान में शूद्र वर्ण को जाति पदानुक्रम के साथ साथ दो जातीय समुदायों में बांट दिया। शूद्र समाज की सीढ़ीनुमा वर्ण व्यवस्था के सबसे निचले पायदान पर था, इसलिए इस वर्ण की जातियों को अछूत भी कहा गया था। ऋग्वैदिक वर्ण व्यवस्था में तो इनसे जबरदस्ती गंदे और अमानवीय काम करवाए जाते थे, इसलिए उनको अन्य वर्णों के लोग छूते नहीं थे, अर्थात वहाँ पर कर्म के कारण मूल निवासियों की स्थिति निम्न थी। लेकिन आर्यों ने इस स्थिति को स्थिरता प्रदान करने के लिए शास्त्रों में पुनर्जन्म के सिद्धांत की रचना की।
और मनु ने सभी मूल निवासियों को, जिन्हें आर्यों ने अछूत बनाया था, को कमज़ोर, अछूत और गुलाम बनाए रखने के लिए वर्ण व्यवस्था को जाति व्यवस्था में बदल दिया। इस व्यवस्था को बनाए रखने के लिए आर्यों ने समय समय पर झूठे और आधारहीन धर्मशास्त्र लिखे। आर्य भारत में मुगलों के आने के बाद अपने आप को हिंदू कहने लगे थे, ताकि इससे उनके भारतीय मूल निवासी होने का बोध हो। इस तरह भारत में जाति पैदा करने का श्रेय वर्तमान हिंदुओं के पुरखों को जाता है। मनु की जाति व्यवस्था में जातियों की जनन क्षमता इतनी अधिक है कि आज जातियों की संख्या हजारों में पहुंच गई है और जाति का यह रोग भारत की सीमाएं लांघ कर अमेरिका और ब्रिटेन तक पहुंच गया है। धन्यवाद साथियों।